स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है डेली यूज Information. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो जीएसटी के नए अपडेट के ऊपर है जो कि आया है आठ अप्रैल को। तो वो मैं पहले आपको नोटिस दिखाऊंगा कि नो, नो है नोटिस न्यूज़ कह लो, नोटिस कह लो, अपडेट जो भी अपडेट आया है वो, ठीक है। तो वो ये है अपडेट जो Q R M P scheme में जो हैं, जिनको जनवरी फरवरी मार्च क्वार्टरली रिटर्न भरनी है, वो अपने रिटर्न कैसे भरेंगे और अपना मार्च का क्या कहते हैं टैक्स पे कैसे करेंगे, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको दूंगा। क्या कहते हैं ये देखिए, ऑल टैक्स पे है, इसमें क्या क्या लिखा है वो भी आपको बताऊंगा। All tax payer having aggregate turnover five crore, जिनका टर्नओवर फाइव करोड़ है, है अंडर, और जो Q R M P scheme के अंदर आते हैं with effect date first January दो हज़ार इक्कीस onward are required finishing return on quarterly basis along with the tax pay और मंथली बेसिस। कि उनको अगर वो रिटर्न क्वार्टरली तो कर रहे हैं पर उनको जो मंथली जो टैक्सेस है वो उनको मंथली बेसिस पे पे करना है, ठीक है। तो ये तो हो गया ये, ठीक है। और क्या कहते हैं personal avail Q R M P scheme required to tax due in each the three month for the quarterly for the quarter by deposit the due due amount as discussed below, ठीक है। जो आपको तीन महीने का तीन महीने में टैक्स पे करना है उसके बारे में उन्होंने डिस्कस किया है, वो है ये पॉइंट ए है। क्या कहते हैं कि अगर आप जनवरी फरवरी का I F F के थ्रू पेमेंट कर चुके हो, वो दो कंडीशन में पेमेंट करना था। क्या कहते हैं इसके ऊपर भी मैं I F F के ऊपर भी वीडियो बना चुका हूँ, दो तीन वीडियो बनाई हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, वहाँ जाके इसको देख सकते हो, ठीक है। तो जो जनवरी और फरवरी का जो पेमेंट था वो दो कंडीशन में था। एक तो था पैंतीस परसेंट लास्ट मंथ का जो है उसका पैंतीस परसेंट पे कर दो। अगर आप ये पेमेंट नहीं कर रहे हो, आप कह रहे हो कि मैं पूरा का पूरा पेमेंट कर दूं, तो वो है क्या कहते हैं चालान on a self assessment tax, ठीक है। ये हो गया। ये देखिए यहाँ मेंशन है payment of tax for first two month for a quarter M one and M two. M one M two का मतलब है जनवरी एंड फरवरी, जनवरी और मार्च क्वार्टर क्वार्टर रिटर्न के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गया। जो थर्ड पॉइंट दिया है कि हम मार्च का पेमेंट कैसे करेंगे उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ। पहले उससे पहले अगर आपने वो पेमेंट अगर नहीं किया है तो, तो आपको डायरेक्ट तीसरा पॉइंट ही आएगा और उस पर हो सकता है आपकी इंटरेस्ट भी लग जाए। मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं लगेगी या लग या लगी जाए, वो मैं श्योर नहीं हूँ। जब आप रिटर्न फाइल करोगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि आपकी इतनी इंटरेस्ट लग रही है, ठीक है, अगर आप I F F Q R M P scheme में हो तो, ठीक है। पहले मैं आपको दो इन दोनों का पेमेंट करके बताता हूँ कि ये कैसे था, ठीक है। सबसे पहले हम जाएंगे पेमेंट में।
क्रिएट चालान, ठीक है। क्रिएट चालान के करने हैं, करने के बाद ये आएगा जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है वो है ये पैंतीस परसेंट जनवरी का या फरवरी का, पैंतीस परसेंट पे करना है नेक्स्ट मंथ का जो अमाउंट ड्यू है उसके उसके बेसिस पे, ठीक है। और जो हमारा दूसरा पॉइंट था वो था ये कि चालान ऑन ये ये वाला, ठीक है, इसको हम करेंगे पूरा का पूरा पेमेंट, तो वो हम करेंगे यहाँ पे और प्रोसीड करके जितना आपका टैक्स बनता है जनवरी का, जनवरी है जनवरी का तो जनवरी के महीने का, और फरवरी का तो फरवरी के महीने का, वो आपको पेमेंट करना है ऐसे, ठीक है। तो ये तो हो गया ये। अब हम मंथ अब हम अपने मार्च का जो पेमेंट है वो कैसे पेमेंट करेंगे, तो उसके लिए कुछ नहीं है। यहाँ क्या कहते हैं आप क्या कहते हैं सीधे आपने थ्री बी में जाएंगे। थ्री बी में जाने के बाद मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो गाइस हम ये थ्री अपने थ्री बी में आ चुके हैं। थ्री बी में ये ये हैं, ये देखिए जो भी आपका, मैं आपको पहले बता देता हूँ, जो भी आपका क्या कहते हैं फर्स्ट जनवरी से लेके इकतीस मार्च तक का जितना भी आउटपुट है, जितना आउटपुट टैक्स बन रहा है, चाहे वो सी जी एस टी हो, चाहे आई जी एस टी हो, चाहे एस जी एस टी हो, वो आपको इसमें डाल देना है। और क्या कहते हैं इंटर स्टेट सप्लायर का है, मतलब अनरजिस्टर का है, तो वो इसमें आएगा, इसमें कुछ है नहीं। और जो लाइबिलिटी है वो आपको इसमें डालनी है I T C, ठीक है। ये आएगा, ये मैंने कंफर्म कर कंफर्म कर दिया है। क्या कहते हैं अगर आपकी एग्जाम नील और non G S T inward supplier है तो ये है, और आपकी लेट फीस लगी तो वो यहाँ आ जाएगी। ये मैं सारा चीज़ कर चुका हूँ, ये मैं सब चीज़ भर चुका हूँ, बस मुझे कुछ नहीं करना है। और क्या कहते हैं और ये प्रोसीड टू पेमेंट, ये देखिए ये जो ये जो पॉइंट बोल रहा है सिक्स हैं, ये देखिए टेबल नंबर सिक्स जो बोल रहा है वो यहाँ पे आ गई है, table number payment of tax six है। तो क्या कहते हैं वो आपको बता देगा क्या कहते हैं कि आपका कितना पेमेंट बन रहा है। यहाँ पे मेरा है ये आई जी एस टी बन रहा है ये इक्कीस हज़ार छः सौ और एस जी एस टी बन रहा है सिक्सटी सेवन थाउजेंड। तो ये ऐसे आपको जो क्या कहते हैं आपका वो है जो आपका आ, मार्च का जी एस टी है वो आपका ये ऐसे पेमेंट करना है। और आप पेमेंट मेड इन क्वार्टर आप ये कर दोगे तो आपका जो आपने जनवरी फाइव में पेमेंट किया है वो उससे एडजस्ट हो जाएगा जो भी आपका होगा। और क्या कहते हैं पहले वो हो चुका होगा, और वो जितना आपका बैलेंस बनेगा वो आपका बैलेंस बनेगा इतना इक्कीस हज़ार छः सौ और sixty seven thousand S G S T. वो आप पेमेंट करोगे तो आप सीधे पेमेंट के लिंक पे पहुंच जाओगे, चालान पे। चालान पेमेंट करने के बाद आप पेमेंट कर देना और पेमेंट अपडेट जैसे ही होगा आप अपनी थ्री बी फाइल कर सकते हो। तो इस तरीके से आप अपनी G S T three B file कर दोगे हैं। और आपको क्या कहते हैं अगर G S T R one one file कैसे करनी है वो अभी तक आपने नहीं सीखी है तो उसका बटन भी मैं आई बटन में लिंक में दे दूंगा, आप वहां से उसको देख सकते हो, समझ सकते हो हैं। और उस पर जो नया अपडेट आया था इकतीस मार्च को, मैंने उसके ऊपर भी वो वीडियो बनाई है, हैं दोनों एक ही है। क्या कहते हैं आप जाके वो वीडियो देखो, आपको G S T R one कैसे करनी है वो भी समझ में आ जाएगा। फिर भी कोई इन दोनों वीडियो से related G S T R one और थ्री बी से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरीज है, आप क्या कहते हैं मुझसे कमेंट में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो।
और क्या कहते हैं, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय बाय, टेक केयर।